Hello students, good evening all of you and welcome to the global world. चलिए आज के सेशन में हम लोग यहाँ पर हमारी 5000 क्वेश्चन की जो सीरीज़ है उसको आगे कंटिन्यू करते हैं। प्रीवियस सेशन में हमने 400 क्वेश्चन तक कंप्लीट कर लिया था, तो सीरीज़ का आज नेक्स्ट सेशन हम लोग यहाँ पर स्टार्ट करें क्वेश्चन नंबर 401 से आज के सेशन में हम लोग कंप्लीट करेंगे। साथ ही जितने भी स्टूडेंट चैनल पर न्यू हैं सब्सक्राइब द चैनल ताकि रेगुलर बेसिस पर आपको वीडियोज़ के नोटिफिकेशन यहाँ पर मिलते रहें। और जैसा कि आप सभी को स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, यदि आप bal vikas और शिक्षा शास्त्र की पैंतीस सौ क्वेश्चन की सीरीज़ को खरीदना चाहते हैं, बाय करना चाहते हैं, तो ज़रूर से एक बार व्हाट्सअप कर लीजिएगा। व्हाट्सअप नंबर है eight double seven zero eight zero three eight four zero पर, और डेमो इसका अवेलेबल है यूट्यूब पर, आप वहां जाकर भी इसको डेमो प्लेलिस्ट के अंदर इसका डेमो देख सकते हैं कि बुक के अंदर आपको क्या-क्या दिया जाएगा, है ना। पैंतीस सौ क्वेश्चन से ज़्यादा ही आपको इसके अंदर मिलेंगे। दो हज़ार इक्कीस तक की जितनी भी एग्ज़ाम हुई है वो सारे, इवन दो हज़ार बाईस के कुछ पेपर्स भी इसके अंदर इंक्लूड किए गए हैं। ओके, तो ये सारी चीज़ें आपको पेपर के अंदर, इस बुक के अंदर मिल जाएगी। साथ ही ई वी एस के, मैथ्स के, हिंदी के नोट्स भी अवेलेबल हैं। ओके, तो कनेक्ट कर लीजिएगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Telegram link, website link, app link, है ना, और सारी चीज़ें दे रखी है। चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 401 से। प्राथमिक स्तर पर बच्चों की भाषा शिक्षा के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन यहाँ पर असत्य होगा? आज हम लोग देखो अप्रोक्स थर्टी क्वेश्चन कंप्लीट करेंगे, उसमें से अधिकतर क्वेश्चन जो होंगे आपके लैंग्वेज के ऊपर बेस्ड होंगे, ताकि आपका ये जो टॉपिक है या आपका ये जो चैप्टर है भाषा वाला वो भी आपका यहाँ पर कंप्लीट हो जाए। आपके सिलेबस में आपने देखा होगा एक चैप्टर है भाषा व विचार करके, ठीक है, तो ये भी आपका अभी कंप्लीट हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर 401 को पढ़िए और आंसर क्या होगा क्वेश्चन नंबर 401 का। प्राथमिक स्तर पर बच्चों की भाषा शिक्षा के संदर्भ में कौन सा कथन असत्य है, है ना। प्राइमरी लेवल पर जब बच्चों की भाषा की बात की जाती है तो कौन सा स्टेटमेंट यहाँ पर रॉन्ग होगा। सबसे पहले, सबसे पहला पॉइंट यहाँ पर क्या बोल रहा है, बच्चे भाषा की जटिल और समृद्ध संरचनाओं के साथ विद्यालय आते हैं। बच्चों की भाषा संकल्पना और विद्यालय में प्रचलित भाषा परिवेश में विरोधाभासी भाषा सीखने में सहायक होता है। सुधार के नाम पर की जाने वाली टिप्पणियों व निरर्थक अभ्यास से बच्चों में अरुचि उत्पन्न हो जाती है। बच्चे समृद्ध भाषा परिवेश में सहज और संवत रूप से भाषा का परिमार्जन करते हैं। हमें क्या बताना था, रॉन्ग स्टेटमेंट बताना था। पहला स्टेटमेंट कैसा लग रहा है, करेक्ट लग रहा है, मतलब कि बच्चों में जो है भाषा की जटिल और समृद्ध संरचनाओं के साथ विद्यालय आते हैं, मतलब बच्चे जब स्कूल आते हैं तो डेफिनेटली कुछ ना कुछ उनके पास ऑलरेडी भाषा का ज्ञान होता है। बी वाला देख ले, बच्चे की भाषा संकल्पनाओं और विद्यालय में प्रचलित भाषा परिवेश में विरोधाभास, मतलब जो पहले से सीख रखा है और जो पहले, जो अब वो सीखने वाले हैं उसमें विरोधाभास होगा, है ना, तभी बच्चे भाषा सीख पाएंगे क्या, है ना। ये थोड़ा नेगेटिव लग रहा है। सी और डी को भी पढ़ लेते हैं। सुधार के नाम पर की जाने वाली टिप्पणियां व निरर्थक अभ्यास से बच्चों की अरुचि उत्पन्न हो सकती है, है ना। बच्चे समृद्ध भाषा परिवेश में सहज और संवत रूप से भाषा में परिमार्जन कर लेंगे। देखो सी और डी तो ओके ओके लग रहा है, हमें नेगेटिव यहाँ पर कौन सा लग रहा है, जो ये विरोधाभास की बात कर रहा है ये नेगेटिव है। दैट्स वाई आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा।
चलिए क्वेश्चन नंबर 402 को देखिएगा। प्राइमरी लेवल पर कौन सा भाषा शिक्षण का उद्देश्य नहीं है? भाषा शिक्षण का, लैंग्वेज टीचिंग का क्या पर्पस नहीं होगा? वर्णमाला को क्रम में कंठस्थ करना, ध्वनि संकेत चिन्हों का संबंध बनाना, विभिन्न संदर्भों में भाषा का प्रभावी उपयोग करना, स्पष्टता एवं आत्मविश्वास के साथ जो है अपनी बात को कहना। हमें अगेन क्या बताना था? एक नेगेटिव केस बताना था। नेगेटिव केस कहाँ पर दिख रहा है? देखो ध्वनि संकेत चिन्हों का संबंध बनाना है ना, अपने फोनिम वगैरह पढ़े हैं उसके थ्रू ही शब्दों को सीखा जाता है, बिल्कुल सीखा जाता है। तो ये तो आंसर नहीं हो सकता, आपको क्या बताना है? नेगेटिव। सी वाला भी पॉजिटिव लग रहा है कि विभिन्न संदर्भों में भाषा का अच्छे तरीके से आप प्रयोग कर पाए, स्पष्टता और आत्मविश्वास के साथ अपनी बात कहना, ये भी पॉजिटिव है। ये वाली चीज़ नेगेटिव है क्योंकि ये किसके बारे में बता रहा है? रोट learning, रटन विद्या के बारे में बता रहा है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 403 को देखिएगा। कहानी सुनाने के क्या फ़ायदे और क्या नुकसान हो सकते हैं? तो क्वेश्चन नंबर 403 ये बोल रहा है कहानी सुनाने से बच्चे कक्षा में एकाग्रचित होकर शांत बैठते हैं, बच्चे अनुशासित रहते हैं, बच्चों की कल्पना शक्ति व चिंतन शक्ति का विकास होता है, बच्चे प्रसन्न होते हैं। देखो आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा कि कल्पना शक्ति और चिंतन शक्ति का विकास होता है। चलिए जल्दी से क्वेश्चन नंबर 404 का आंसर करिएगा। इसका आंसर यहाँ पर क्या होगा? देखो क्या लिखा हुआ है, प्राइमरी लेवल पर भाषा शिक्षण का कौन सा उद्देश्य यहाँ पर अनिवार्य नहीं है, मतलब जिसकी रिक्वायरमेंट नहीं होगी। सबसे पहले बच्चे में भाषा का आलंकारिक प्रयोग की क्षमता का विकास करना, मानवीय मूल्यों का विकास करना, ठीक है, सेकंड नंबर का ऑप्शन। थर्ड नंबर का ऑप्शन यहाँ पर क्या बोल रहा है, विभिन्न संदर्भों में प्रयुक्त शब्दों के सही अर्थ ग्रहण करना, है ना। और ऑप्शन नंबर डी, विभिन्न संदर्भों और स्थितियों में अपनी बात व्यक्त करने की कुशलता का विकास। हमसे क्या बोला गया है, कौन सी चीज़ यहाँ पर इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। तो अब देखो प्राइमरी लेवल पर बच्चों को यदि बेसिक नॉलेज हो जाए ज्ञान का, जो उनके एटलीस्ट कम्युनिकेशन, बातचीत करने में काम आ जाए, दैनिक जीवन में काम आ जाए, वो सफिशिएंट होती है, ठीक है। इतना व्याकरण का है ना, इसका प्रयोग ना करो तो बढ़िया है, है ना। तो बच्चों के भाषा के आलंकारिक प्रयोग की क्षमता करेक्ट आंसर हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर वन आपका यहाँ पर सही है, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 405 को देखिए, है ना। लगभग दो साल के बच्चे जो है तार वाली भाषा यानी कि टेलीग्राफिक स्पीच का प्रयोग कर रहे हैं। तो ये टेलीग्राफिक स्पीच होती क्या है, मतलब हम लोग बोलते हैं ना कि बच्चे जो है टेलीग्राफिक स्पीच सीख चुका है, है ना। तो एक्चुअल में इसका जो मीनिंग होता है वो होता क्या है, संक्षिप्त वाक्यों का प्रयोग करना, मुख्य अर्थ को व्यक्त करने वाले संज्ञा, क्रिया, विश्लेषण आदि दो शब्दों वाली अभिव्यक्ति, तार में प्रयुक्त होने वाली भाषा का प्रयोग करना या अंग्रेजी शब्दों का प्रयोग करना। जैसे कि हम लोग अपनी थ्योरी पढ़ते हैं कि बच्चा कुइंग करता है, बैबलिंग करता है, फिर धीरे धीरे एक वर्ण वाले, फिर दो वर्ण वाले, इस तरीके से शब्दों को सीखता है। फिर धीरे धीरे वो क्या करता है, टेलीग्राफिक स्पीच सीखता है। तो एक्चुअल में टेलीग्राफिक स्पीच का मतलब क्या होता है, बच्चा जो है दो शब्दों वाली भाषा को यहाँ पर सीखने की कोशिश कर रहा है, जिसमें संज्ञा, क्रिया, जैसे कि मैं खाना खा रहा हूँ, है ना, तो मैं और ये इस तरीके से जो चीज़ें हो गई, संज्ञा हो गई, क्रिया, विशेषण हो गया, तो ये सारी चीज़ें यदि बच्चा सीखने लगा है तो हम लोग बोल सकते हैं कि बच्चा अभी कौन सी स्टेज में, टेलीग्राफिक स्पीच वाली स्टेज में, किसको लेकर, भाषा को लेकर। दैट्स वाई आंसर क्या हो जाएगा आपका, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। ओके, चलिए क्वेश्चन नंबर 406 को देखिएगा। प्राथमिक स्तर पर बच्चे किस प्रकार की कविताएं पसंद करते हैं? प्राइमरी लेवल पर बच्चों को किस प्रकार की पोयम ज़्यादा पसंद आती है जिसमें लयात्मकता हो, है ना। दूसरा जो अनिवार्य रूप से राजा रानी से जुड़ी हो, मतलब इस प्रकार की कहानियाँ जो तुकांत न हो, जो कोई सीख देती हो इस प्रकार की, जिसका कोई अपना मोरल हो। देखो प्राइमरी लेवल के बच्चे, छोटी क्लास के बच्चे, तो डेफिनेटली उनको वो चीज़ पसंद आएगी जिसे कि हम लोग राइम करते हैं ना कि पीछे लास्ट लाइन बिल्कुल सेम आ रही है इस तरीके से, तो जिसमें क्या हो, लयात्मकता हो, ये चीज़ें बच्चों को ज़्यादा अच्छी लगती है। जैसे कि सॉन्ग वगैरह में भी होते हैं ना, लास्ट के पैरा जो होते हैं मिल रहे होते हैं, सिमिलर होते हैं, तो इस तरीके से जिसमें लयात्मकता हो ये बच्चे प्राइमरी लेवल पर सुनना ज़्यादा पसंद करेंगे या फिर बोलना, उसको गाना ज़्यादा पसंद करते हैं। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन के पास चलते हैं। प्राथमिक स्तर पर आप किस तरीके का बाल साहित्य उचित है? प्राइमरी लेवल पर किस प्राइमरी लेवल पर आप बच्चों को किस प्रकार का बाल साहित्य पढ़ाना उचित समझेंगे? ऐसा साहित्य जिसमें शब्दों और घटनाओं का दोहराव होता हो, केवल कविताएं हों, केवल कहानियां हों, ऐसा साहित्य जो प्रसिद्ध साहित्यकारों के द्वारा लिखा गया हो। ठीक है, अब देखो प्राइमरी लेवल पर बच्चों को पढ़ा रहे हो तो कहीं ना कहीं वो काफ़ी टफ नहीं होना चाहिए, मतलब ऐसा नहीं होना चाहिए जिसमें पढ़, बच्चे को पढ़ने में यहाँ पर क्या हो जाए, दिक्कत हो जाए, है ना। तो क्या हम लोग ऐसा बोल सकते हैं कि केवल कविताएं पढ़ा दो या केवल कहानियाँ पढ़ा दो, तो ऐसा कोई स्पेसिफिक कैटेगरी तो है नहीं, है ना। तो हम लोग बोल सकते हैं बी और सी तो यहाँ पर क्या हो जाएंगे, नेगेटिव हो जाएंगे। ऐसा साहित्य जो प्रसिद्ध साहित्यकारों के द्वारा लिखा गया हो, मान लो उनकी लैंग्वेज बहुत टफ हुई तो ये भी हम लोग डायरेक्टली नहीं बोल सकते। तो केवल एक ही ऑप्शन हमारे पास बच रहा है, क्या बच रहा है, ऐसा साहित्य जिसमें भाषा या शब्दों और घटनाओं का क्या होगा, दोहराव होगा, है ना, ताकि बच्चे को सीखने में भी आसानी मिलेगी और बच्चे चीज़ों को कनेक्ट करता हुआ यहाँ पर चलेगा। मतलब हम लोग बोल सकते हैं आंसर क्या करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन नंबर वन करेक्ट हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर एट को देखिएगा। प्राथमिक स्तर पर बहुसांस्कृतिक पृष्ठभूमि वाले बच्चों में लक्ष्य भाषा के परिवेश से भाषा अर्जित करते हुए क्या बोला गया है, प्राइमरी स्तर पर, प्राइमरी लेवल पर बहुसांस्कृतिक पृष्ठभूमि जहां पर बच्चा जो है कई सारी भाषा को अपनी क्लास के अंदर सीख सकता है। सांस्कृतिक पृष्ठभूमि वाली कक्षा में बच्चे लक्ष्य भाषा के परिवेश से भाषा अर्जित करते हुए क्या करेंगे, मतलब जो भी उनके टारगेट लैंग्वेज है यदि वो उसको सीखते हुए क्या अर्जित कर लेंगे, उसे शुद्ध अशुद्ध रूप से पहचानेंगे, व्याकरणीय नियमों की शुद्धता को परखते हैं, लक्ष्य भाषा की अपनी भाषा से तुलना करते हैं, जो अपनी लक्ष्य भाषा जो वो सीखना चाहते हैं और अपनी भाषा मतलब जो उन्होंने सीख रखी है, उनकी जो मदर टंग है जिसको उन्होंने एक्वायर किया है, उससे वो उसकी तुलना करेंगे कि कौन ज़्यादा ईजी और कौन ज़्यादा टफ पड़ रहा है उसके लिए। धीमे धीमे भाषा के रचनात्मकता का प्रयोग करना सीख जाते हैं। तो देखो क्या होगा यहाँ पर आंसर, प्राइमरी लेवल पर बोला है, प्राइमरी लेवल पर बच्चा अपने टारगेट लैंग्वेज को सीखने की कोशिश कर रहा है तो कहीं ना कहीं उसको समय लगेगा इस चीज़ को सीखने में। तो क्या हम लोग ये बोल सकते हैं, धीमे धीमे भाषा के रचनात्मक प्रयोग करने का वो अभ्यास करेगा।
करेक्ट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन के पास चलते हैं। भाषा शिक्षण की कौन सी विधि मातृभाषा को मध्यस्थ बनाए बिना दूसरी भाषा को सिखाने पर बल देती है? मतलब आप कोई भी लैंग्वेज सीख रहे हैं तो आप उसमें मदर टंग का प्रयोग मत करिए। आप क्या करिए, डायरेक्टली जो लैंग्वेज सीखना है उसी में सीख लीजिए। हम लोग बोलते हैं ना कि जैसे मुझे इंग्लिश सीखना है तो मैं आपको कैसे सिखाऊंगी, हिंदी से इंग्लिश में ट्रांसलेट करके सिखाऊंगी, है ना। जैसे हमने स्कूल टाइम में सीखा मेरा नाम राम है, माय नेम इज़ राम, तो हिंदी से हमने इंग्लिश में ट्रांसलेट किया था। अब मैं आपको हिंदी ना पढ़ाते हुए जो लैंग्वेज आपको सीखनी है, जैसे आपको इंग्लिश सीखनी है तो मैं इंग्लिश में ही सिखाऊंगी आपको इंग्लिश, मैं उसको ट्रांसलेट करके नहीं बताऊंगी कि हम लोग हिंदी में इसको ये बोलते हैं, डायरेक्टली आपको वही लैंग्वेज सिखाई जाएगी। तो ये कौन सी बात है? ये डायरेक्ट मेथड हो सकती है, ये द्विभाषी विधि हो सकती है, ये अनुवाद विधि हो सकती है, ये व्याकरण और अनुवाद विधि यहाँ पर हो सकती है। देखो दो तो यहाँ पर ऑप्शन नाम से कट हो जाएंगे, कौन कौन से दो ऑप्शन यहाँ पर कट हो जाएंगे? देखो स्क्रीन पर दिख रहा है अनुवाद विधि मतलब ट्रांसलेशन मेथड। ट्रांसलेशन मेथड का एक और, और नाम इसको बोला जाता है ग्रामर कम ट्रांसलेशन मेथड। तो इन दोनों मेथड में होता यही है कि मैं कोई भी लैंग्वेज आपको सिखाऊं, चाहे फ्रेंच सिखाऊं कोई भी सिखाऊं, तो मुझे आपकी जो मदर टंग है जैसे हिंदी होगी तो मुझे हिंदी टू फ्रेंच ट्रांसलेट करके ही बताना पड़ेगा। तो अनुवाद विधि नहीं हो सकता है इसका आंसर, ठीक है, तो सी कट हो गया। व्याकरण और अनुवाद विधि में उसकी ग्रामर सिखा रही हूँ फिर उसका अनुवाद कर रही हूँ तो ये भी गलत हो गया। अब ये क्या होती है, डायरेक्ट मेथड होती है, जो लैंग्वेज आपको सीखना है सिर्फ वही चीज़ आपको सिखा दी जाती है और उससे काम की चीज़ें जो है, मान लो कुछ स्पेसिफिक डिक्शनरी के वर्ड आपको सिखाए जाएंगे जो आपकी जॉब में या जहाँ पर भी आप ट्रेनिंग वगैरह कर रहे हैं वहाँ पर काम आएंगे, तो सिर्फ वही चीज़ें मैं आपको learn करवाऊंगी, बाकी सारी चीज़ें उसका ग्रामर वगैरह उसका हिस्ट्री वगैरह वो सारी चीज़ें यहाँ पर आपको नहीं सिखाई जाएगी। तो ये कौन सी मेथड होती है, डायरेक्ट मेथड होती है। इंग्लिश पेडागोजी में आपने पढ़ी थी, कई सारी मेथड पढ़ी थी, आठ से नौ कुछ अप्रोचेस भी पढ़ी थी, उसमें एक मेथड भी थी डायरेक्ट मेथड। जैसे हमने फ्रेंच सीखना है, मान लो आप किसी कंपनी में काम करने जा रहे हैं जहाँ पर आपको फ्रेंच लैंग्वेज की आवश्यकता है, तो डायरेक्टली आपको फ्रेंच के और जो जिस चीज़ की आपकी आवश्यकता है वही चीज़ आपको यहाँ पर पढ़ा दी जाएगी। तो दैट्स कॉल्ड डायरेक्ट मेथड, प्रत्यक्ष विधि। चलिए क्वेश्चन नंबर टेन के पास चलते हैं। चलिए इसका आंसर करिएगा, भाषा शिक्षण के संदर्भ में कौन सा कथन यहाँ पर आपको सही नहीं लग रहा है? भाषा शिक्षण को लेकर कौन सा स्टेटमेंट आपका रॉन्ग है? ठीक है, समृद्ध भाषा परिवेश भाषा अर्जित करने में आपको हेल्प करता है। भाषा अर्जन और भाषा अधिगम दोनों में क्या होता है, अंतर होता है। ओके, भाषा शिक्षण में केवल भाषाई शुद्धता पर अधिक ध्यान दिया जाता है। भाषा सीखने में अन्य विषयों का अध्ययन अध्यापन सहायक होता है। देखो अब आपसे क्या पूछा गया है कि कौन सा स्टेटमेंट क्या है, रॉन्ग है। रॉन्ग स्टेटमेंट हम लोगों को यहाँ पर बताना है। ऑप्शन नंबर वन से स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो आप सभी आंसर करिएगा, आंसर यहाँ पर क्या होगा, फिर वन बाय वन करके इसको हम लोग डिस्कस कर लेते हैं सारे ऑप्शंस को।
चलो समझ में आ रहा है। देखो नेगेटिव बताना है किसको, लैंग्वेज टीचिंग को लेकर। तो हमें ये पता है कि समृद्ध भाषा परिवेश जो होगा डेफिनेटली वो किसी भी लैंग्वेज को learn करने में क्या करेगा, हमारी मदद ही करेगा, ठीक है। तो पहला वाला तो आंसर आपका नहीं हो सकता है। दूसरे वाले के पास चलते हैं। दूसरा वाला क्या बोल रहा है, भाषा अर्जन और भाषा अधिगम दोनों में अंतर होता है। एक तो लैंग्वेज को एक्वायर करना, लाइक आप जब पैदा हुए थे, जब से आपके सामने जो भी भाषा आपके घर वाले पड़ोसी जो बोल रहे हैं वो आपने धीरे धीरे अपने इन्वायरमेंट में रहकर चीज़ों को सीख लिया, उसके लिए कोई स्पेशल ट्रेनिंग वगैरह की आपको आवश्यकता नहीं पड़ी है, है ना। तो दोनों में डिफरेंस है, है ना। एक तो भाषा अर्जन हो गया, लैंग्वेज एक्विजिशन हो गया जो अपने आसपास के इन्वायरमेंट से आपने सीखी है, और भाषा अधिगम जो आपने स्कूल में जाकर या किसी दूसरे लोगों के माध्यम से ट्रेनिंग लेकर किसी भी तरीके से सीखना है, है ना, तो वो आपका भाषा अधिगम हो गया। तो डेफिनेटली दोनों अलग-अलग चीज़ें हैं, दोनों को आप समान नहीं बोल सकते, सिमिलर नहीं बोल सकते हो। तीसरे ऑप्शन के पास चलते हैं। भाषा शिक्षण में केवल भाषाई शुद्धता पर ही बल दिया जाता है, है ना। भाषा शिक्षण जब करवाया जाएगा तो केवल आपकी एक्यूरेसी को परखा जाएगा क्या? नहीं, उसमें कई सारी चीज़ें चेक की जाती है, आपका ग्रामर चेक किया जाता है, आपका बेसिक नॉलेज होता है, तो उसमें कई सारी चीज़ें होती है। तो अकेले ऐसा बोलना कि केवल यही चीज़ को परखा जाएगा, नेगेटिव हो जाएगा, ठीक है। तो यही क्या हो जाएगा, आपका आंसर हो जाएगा। बाकी अगले ऑप्शन के पास भी चलते हैं। भाषा सीखने में अन्य विषयों का अध्ययन अध्यापन सहायक होता है। भाषा सीखने में क्या होगा, दूसरे विषयों को भी समझने में आपको आसानी हो जाएगी, तो ये भी पॉजिटिव है। आपको क्या बताना था, नेगेटिव आंसर, नेगेटिव आंसर है ऑप्शन नंबर सी। चलिए क्वेश्चन नंबर इलेवन की बात कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन को देखिएगा, भाषा शिक्षण का संप्रेषणात्मक उपागम क्या बोलता है। संप्रेषणात्मक जिसमें आप बातचीत कर सकते हैं ना, कम्युनिकेटिव जिसको बोलते हैं हम लोग। तो भाषा शिक्षण का संप्रेषणात्मक उपागम हमें किस बारे में बोलता है, बोलना कौशल पर बल देता है। मतलब जब भी आप स्पीकिंग करते हैं तो कहीं ना कहीं आपके अंदर वो, अ, एक कौशल होना चाहिए, परफेक्शन आपके अंदर होना चाहिए, ठीक है। ये तो ये वाली चीज़ बोल रहा है। चलिए आगे बात करते हैं, अगला ऑप्शन क्या बोल रहा है, भाषिक संरचनाओं की जानकारी पर बल देता है, कौन, संप्रेषणात्मक उपागम। अगला क्या बोल रहा है, संदर्भ में भाषा प्रयोग की कुशलता पर बल देता है। ऑप्शन नंबर डी बोल रहा है मातृभाषा के प्रयोग को निषेध करता है, मतलब आप मदर टंग का प्रयोग यहाँ पर नहीं कर सकते हो। हमें क्या बताना था क्वेश्चन नंबर इलेवन के अंदर कि इससे जो कम्युनिकेटिव अप्रोच है ये किस चीज़ में हेल्प करती है। देखो कम्युनिकेटिव या संप्रेषण से म-, अ, पता चल रहा है कि हमें क्या करना है, यहाँ पर बातचीत करनी है, और बातचीत कहाँ पर हो रही है, ऑप्शन नंबर सी के अंदर हो रही है कि संदर्भ में भाषा प्रयोग की कुशलता पर बल देता है कि आप कितने अच्छे तरीके से उस लैंग्वेज को यहाँ पर प्रयोग कर पा रहे हैं, है ना। तो दैट्स वाई आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। ओके, क्लियर है इतना। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व के पास चलते हैं। वाइगोत्स्की के अनुसार, एल एस वाइगोत्स्की के अनुसार भाषा एक अर्जित योग्यता है, भाषा चिंतन को निर्धारित करती है, चिंतन भाषा को निर्धारित करता है, भाषा व चिंतन एक दूसरे से स्वतंत्र रूप से विकसित होते हैं। क्या आंसर यहाँ पर होना चाहिए?
देखो दो चीज़ें आपको पता है, वाइगोत्स्की और जिन पियाजे की, है ना। तो यहाँ पर जिन पियाजे किस चीज़ के ऊपर फोकस करते हैं, हमारी जो थॉट प्रोसेस होती है उसके ऊपर कि आप किस तरीके से सोचते हैं, आप कैसे स्कीमा डेवलप करते हैं, और उसके बाद जो है आप लैंग्वेज को आसानी से समझ सकते हैं। और इसका जस्ट रिवर्स वाइगोत्स्की क्या बोलते हैं, आपके पास भाषा होती है उसके बाद आपके अंदर चिंतन की प्रक्रिया आती है। तो क्या हम लोग ये बोल सकते हैं भाषा जो है चिंतन को निर्धारित करती है, यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा। पहले भाषा आएगी उसके बाद चिंतन आएगा। और इसका जस्ट रिवर्स कौन बोलता है, जिन पियाजे बोलते हैं। अभी वाइगोत्स्की पूछा है, आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलिए थर्टीन की बात कर लेते हैं। बच्चे जो है भाषा सीखने की क्षमता के साथ पैदा होते हैं, ये वाली बात किसने बोली है, है ना। मुख्यतः ये विचार किसका है, तो नोम चॉम्स्की का है, क्योंकि जन्म के साथ ही उनके अंदर ये एबिलिटी आ जाती है कि वो किसी भी लैंग्वेज को ईजिली समझ सकते हैं, क्योंकि उनके पास जो शब्दकोश होता है, डिक्शनरी होती है, हम लोग मानते हैं ये ऑलरेडी उनके पास इनबिल्ट होता है, लैंग्वेज एक्विजिशन डिवाइस जिसको हम लोग बोलते हैं। बस क्या होता है कि उसको एक सेंटेंस फॉर्मेशन जो होती है या शाब्दिक संरचना जो होती है, बस उसको सीखने की ज़रूरत होती है। तो ये वाली बात किसने बोली है, चॉम्स्की ने बोली है। डी आंसर आपका करेक्ट हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्टीन को देखिएगा। लोकगीतों को भाषा की कक्षाओं में स्थान दिया जाना चाहिए, क्यों दिया जाना चाहिए? इससे बच्चे सांस्कृतिक विशेषताओं से परिचित होते हैं। लोकगीतों को बढ़ावा देना भाषा शिक्षण का उद्देश्य है। लोकगीत गाए जा सकते हैं, केवल लोकगीतों के माध्यम से पारंपरिक मूल्यों की शिक्षा यहाँ पर दी जा सकती है। तो देखो क्या आंसर यहाँ पर इसका करेक्ट हो सकता है। एक तो चलो ऑप्शन नंबर डी के पास चलते हैं, तो इसने ये तो सही लिखा है कि पारंपरिक मूल्य इससे बच्चों को समझ में आएंगे, लेकिन इसने ओनली यहाँ पर लिख दिया, दैट्स वाई ये नेगेटिव, क्योंकि कई सारे सोर्सेस हैं जिसके माध्यम से बच्चों को पारंपरिक मूल्यों को समझाया जा सकता है, पुरानी संस्कृति को समझाया जा सकता है। तो ओनली लिखना इस स्टेटमेंट को क्या कर देता है, नेगेटिव कर देता है। तो डी आंसर आपका रॉन्ग हो गया। सी के पास लोकगीत गाए जा सकते हैं, इसके लिए भाषा में जो है लैंग्वेज लैब के अंदर इसको स्थान दिया जाना चाहिए, नेगेटिव है। इसका, इसको बढ़ावा देना भाषा शिक्षण का मुख्य उद्देश्य है, ये भी नेगेटिव है। इससे क्या होगा, बच्चों को संस्कृति के बारे में, कल्चर के बारे में पता चलेगा, यही पॉजिटिव लग रहा है और यही क्या हो जाएगा आपका आंसर भी हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन। चलिए फिफ्टीन के पास चलते हैं, आंसर करिएगा क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का। किसी भाषा कक्षा में कहानी कथन की आवश्यकता के संदर्भ में कौन सा तर्क यहाँ पर उचित नहीं है? सभी बच्चों की क्षमता के अनुसार कल्पना शक्ति का विकास होता है। आपको क्या बताना है सबसे पहले तो क्वेश्चन में नेगेटिव क्या है, कहानी कथन की आवश्यकता के संदर्भ में एक नेगेटिव स्टेटमेंट आपको बताना है। सभी बच्चों की क्षमता के अनुसार कल्पना शक्ति का विकास होता है, सभी बच्चों की भाषा सुनने का परिवेश मिलता है सभी बच्चों को। तीसरा, सभी बच्चों की क्षमता को ध्यान में रखते हुए यह उचित नहीं है, है ना, और बच्चों को शब्द भंडार के विकास के अवसर यहाँ पर प्रदान होते हैं।
देखो क्या आंसर यहाँ पर होगा, कहानी कथन के माध्यम से बच्चों को पढ़ाना, है ना, कौन सा तर्क यहाँ पर कहानी कथन को लेकर आपको सही नहीं लग रहा है। देखो सभी बच्चों की क्षमता के अनुसार जिसको जैसे समझ में आता है, किसी को पढ़ने के माध्यम से या किसी को कैसे भी समझ आता है, तो इससे कल्पना शक्ति का विकास होगा, ये तो अच्छी बात है, है ना। आपको एक नेगेटिव स्टेटमेंट बताना है तो ये आपका आंसर नहीं हो सकता है। भाषा सुनने का परिवेश मिलेगा, इन्वायरमेंट मिलेगा, ये भी अच्छी बात है, तो ये भी आपका आंसर नहीं होगा क्योंकि हमें क्या करना है, नेगेटिव बताना है। बच्चों को शब्द भंडार के विकास में अवसर प्रदान होंगे, ये भी अच्छी बात है, ये भी आंसर नहीं होगा। ऑप्शन नंबर सी को देखो कि ये क्या बोल रहा है, सभी बच्चों की क्षमता को ध्यान में रखते हुए यह उचित नहीं है, यही नेगेटिव है, बाकी सारी की सारी चीज़ें तो पॉजिटिव लग रही है। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। चलिए आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन की। निम्नलिखित में से कौन सा द्वितीय भाषा शिक्षण का उद्देश्य नहीं है? द्वितीय भाषा क्या होती है? देखो दो चीज़ें होती है, एक हमारा एल वन होता है और एक एल टू होता है ना। ये प्राइमरी लैंग्वेज होती है प्राथमिक भाषा, और ये द्वितीयक भाषा सेकेंडरी लैंग्वेज होती है। एल वन जिस भाषा को आप ग्रहण करते हैं, ग्रहण करना, एक्वायर करना अपने आसपास के एनवायरनमेंट से, जिसको आपको सीखने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। और द्वितीय भाषा सेकेंडरी लैंग्वेज या फिर एल टू क्या होता है, जिसको सीखा जाता है किसी व्यक्ति के माध्यम से, समय देकर, है ना, एक्टिवली सीखा जाता है। तो अब इसको लेकर क्या उद्देश्य यहाँ पर नहीं है, किसका, द्वितीय भाषा का, सेकेंडरी लैंग्वेज का या फिर एल टू का। सबसे पहला, विभिन्न क्षेत्रों स्थितियों में हिंदी की विभिन्न युक्तियों को समझने की योग्यता का विकास, हिंदी के व्याकरणिक नियमों को कंठस्थ करना, दैनिक जीवन में हिंदी में समझने तथा बोलने की क्षमता का विकास, बोलने की क्षमता के अनुरूप लिखने की क्षमता का विकास। तो सेकेंडरी लैंग्वेज का क्या पर्पस यहाँ पर नहीं होता है। सेकेंडरी लैंग्वेज के क्या-क्या पर्पस हो सकते हैं? देखो ये वाला ऑप्शन यदि आप देखेंगे तो ये तो पॉजिटिव है कि जो भी चीज़ें आप सीख रहे हैं तो कहीं ना कहीं एटलीस्ट आप उसको प्रयोग तो कर पाएँ, तो ये आपका आंसर नहीं हो सकता है, हमें नेगेटिव बताना है, है ना। ये क्या बोल रहा है, कंठस्थ करने की बात कर रहा है, रटन की बात कर रहा है। हाँ, ये एक आंसर यहाँ पर हो सकता है कि हमारा पर्पस कभी भी रटना नहीं होता है। बाकी सी और डी को भी देख लेते हैं। दैनिक जीवन में हिंदी में समझने तथा बोलने की क्षमता का विकास होगा, अच्छी बात है, बिल्कुल हमें चाहिए भी यही, तो ये भी आपका आंसर नहीं हो सकता। और डी वाला क्या बोल रहा है, बोलने की क्षमता के अनुरूप लिखने की, जैसा आप बोलते हैं वैसा आप लिख पाएंगे, तो एल एस आर डब्ल्यू के अकॉर्डिंग तो बिल्कुल करेक्ट है कि पहले आप स्पीक करेंगे तभी तो आप क्या कर पाएंगे, राइट कर पाएंगे, ठीक है। तो करेक्ट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलिए सेवनटीन के पास चलते हैं। भाषा सीखने के लिए कौन सा कारक सर्वाधिक महत्वपूर्ण है? भाषा के व्याकरण के नियम, पाठ पर आधारित प्रश्न, भाषा की समृद्ध पाठ्यपुस्तक या समृद्ध भाषिक परिवेश। आपको पता है जो रियल इन्वायरमेंट होता है वही सीखने में मदद करता है, तो सर्वाधिक महत्वपूर्ण क्या होगा, समृद्ध भाषिक वातावरण, जहाँ पर उसको उस भाषा में बातचीत करने का, कम्युनिकेशन करने का मौका दिया जा रहा होगा। ठीक है, चलिए 18 के पास चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 18 को देखिएगा, आंसर करिएगा। क्वेश्चन नंबर 18 का आंसर क्या होगा? भाषा क्या करती है? विद्यालय में ही सीखी जाती है, एक नियमबद्ध व्यवस्था है, सदैव व्याकरण के नियमों का अनुमान करती है, नियमों की जानकारी से निखरती है। ठीक है, तो भाषा क्या करते हैं? केवल विद्यालय में ही सीख सकते हैं, क्या एक प्रॉपर स्ट्रक्चर इसका होता है, सदैव व्याकरण के नियमों से आ, का अनुगमन करती है, मतलब व्याकरण के नियमों से ही आप सीख सकते हैं, नियमों की जानकारी से निखरती है। जितनी ज़्यादा आपको नियमों की जानकारी होगी उतना ज़्यादा जो है आपको सीखने में हेल्प मिलेगी। ठीक है, तो क्या आंसर यहाँ पर हो सकता है क्वेश्चन नंबर 18 का? तो भाषा जो है एक नियमबद्ध व्यवस्था है जो नियमों के माध्यम से इसको सीखा जा सकता है। ठीक है, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, भाषा एक नियमबद्ध व्यवस्था है। चलिए क्वेश्चन नंबर 19 को देखिएगा, आंसर करिएगा। बच्चे विद्यालय आने से पहले, है ना, अपनी भाषा की नियमबद्ध व्यवस्था की व्यावहारिक कुशलता के साथ आते हैं, कोरी स्लेट की तरह होते हैं, भाषा का समुचित उपयोग करने में समर्थ नहीं होते हैं, भाषा के चारों कौशल पर पूर्ण अधिकार रखते हैं। चारों कौशल मतलब लिसनिंग, स्पीकिंग, रीडिंग और राइटिंग, सुनना, देखना, बोलना और लिखना, ये सारी चीज़ें, है ना। तो क्या आंसर यहाँ पर करेक्ट होगा 19 को? विद्यालय आने से पहले बच्चे जो हैं अपनी भाषा की नियमबद्ध व्यवस्था की व्यावहारिक कुशलता के साथ आते हैं, कोरी स्लेट होते हैं, भाषा का समुचित प्रयोग करने में समर्थ नहीं होते, या इस पर पूर्ण, देखो ये चीज़ें तो स्कूल में आकर सीखेंगे, समुचित प्रयोग अच्छे से कर पाएंगे विद्यालय आने से पहले, तो ये भी नेगेटिव है। सी और डी नेगेटिव हो गए। एक तो ये बोल रहा है कोरी स्लेट कंप्लीटली ब्लैंक होते हैं, तो ये स्पेसिफिक व्यवहारवादियों की बात है, इसको हम हर जगह अप्लाई नहीं कर सकते। जैसे कि जॉन लॉक वगैरह ने बोला है ना कि बच्चे कोरी स्लेट की तरह होते हैं जिस पर आप अपने व्यवहार को देख सकते हैं, जैसा आप अपना अनुभव डालना चाहते हैं बच्चे के अंदर वो डाल सकते हैं। ठीक है, तो ये स्पेसिफिक व्यवहारवादियों की बात है, तो ये भी क्या होगा, अगर ओवरऑल बात करें तो नेगेटिव होगा, तो बी भी आंसर नहीं हो सकता है। ए को देख लीजिए, अपनी भाषा की नियमबद्ध व्यवस्था की व्यवहारिक कुशलता के साथ आते हैं, जो उन्होंने सीखा, मतलब जिस भी लैंग्वेज को उन्होंने एक्वायर किया है उसके साथ वो स्कूल में आएंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी को देखिएगा। भाषा का प्राथमिक रूप कैसा होता है? सांकेतिक होता है, लिखित होता है, व्याकरणिक होता है या फिर मौखिक होता है। तो भाषा जो है सबसे पहले किसके माध्यम से सीखी जाती है? संकेतों के माध्यम से, क्योंकि डायरेक्टली बच्चा जो है एल एस आर डब्ल्यू की बात करें, लिखित मतलब रिटर्न पॉसिबल नहीं है, और ग्रामर का नॉलेज तो जब ये चारों चीज़ें आएगी उसके बाद आएगा, तो ये भी पॉसिबल नहीं है, है ना। मौखिक यानी कि वर्बली चीज़ों को सीख रहा है, बोलकर सीख रहा है, मतलब स्पीकिंग सीख रहा है, वो भी नेगेटिव। सबसे पहले बच्चा संकेतों के माध्यम से भाषा को सीखने की कोशिश करता है, दैट्स वाई आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर वन हो जाएगा। ओके, चलिए तो आज के सेशन में हम लोग ट्वेंटी क्वेश्चन यहाँ पर कंप्लीट करें, बाकी के नेक्स्ट सेशन में हम लोग ज़्यादा क्वेश्चन कंप्लीट कर लेंगे। ओके, तो एक बार से अपना अपना स्कोर ज़रूर से मुझे शेयर कर दीजिएगा, स्कोर यहाँ पर क्या रहा है, है ना। इसके बाद हम लोग नेक्स्ट सेशन में मिलेंगे। इसके अलावा और कोई भी डाउट है ज़रूर से आप व्हाट्सअप कर लीजिएगा eight double seven zero eight zero three eight four zero पर। मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट सेशन में। Thanks for watching.